मेरे परिवार जनों राम भधराचारे जी हमारे देश के ऐसे संत है जिनके अकेले ज्ञान पर दुनिया की कई उनिवर्सिटीज श्टडी कर सकती है बच्पन से ही भावतिक नेत्र नहोने के बावजोर आपके प्रज्या चक्षु इतने विक्सित हैं कि आपको पूरे बेद वेदांग कंठस्त है आप सेक्डों ग्रंतों की रितना कर चुके हैं भारतिय ज्ञान और दर्सन में प्रस्तांत्रई को बड़े बड़े विद्वानों के लिए भी कठीन माना जाता है जगत गुरुजी उनका भी भाश्य आदुनिक भाशा में लिख चुके हैं इस तरका ज्ञान ऐसी मेधा व्यक्तिकत नहीं होती ये मेधा पूरे राष्ट्र की धरोहर होती है और इसलिए हमारी सरकार ने 2015 में स्वामी जी को पद्व विफूशन से सन्मानित किया था साथियों स्वामी जी जितना धर्म और ध्यत्म के खेत्र में सक्री रहते हैं उतना ही समाज और राष्ट के लिए भी मुखर रहते हैं मैंने जब स्वच्य भारत अभ्यान के नव रत्नों में आपको नामित किया था तो वो जिम्मेदारी भी आपने उतनी ही निष्टा से उठाई थी मुझे खुशी है कि स्वामी जी ने देश के गौरव के लिए जो संकल्प किये थे वो अब पूरे हो रहे हैं हमारा भारत अब स्वच्च भी बन रहा है और स्वस्थ भी बन रहा है मा गंगा की धारा भी निर्मल हो रही है हर देश स्वासी का एक और सपना पूरा करने में जगद गुरू राम वजराचारे जी की बहुत बड़ी भूमी का रही है अदालत से लेकर अदालत के बहार तक जिस राम मंद्री के लिए आपने इतना योगदान दिया वो भी बनकर तयार होने जा रहा है और अभी दो दिन पूर्व ही मुझे अयोध्या में स्री राम जन्बोविमी तरक तिर्थक्षेत्र ट्रस्द्वारा प्राण प्रतिष्टा समारों में सामिल होने का निमंत्रण मिला है इसे भी मैं अपना बहुत बड़ा सवभाग्य मानता हूं कर दो कर दो